बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ ladies Dress Designing. आइए देखते हैं इनकी डिटेल्ड वीडियो। जी तो ये है हमारा एक ड्रेस। अब मैं आपको इसकी डिटेल्स बता देती हूँ। ये देखें, इसकी गला है और ये ओपन बटन लगा हुआ है इस पे, ठीक है। ये बटन सिर्फ दो लगे हुए हैं, बाकी नीचे से ये बंद है सारा, सिर्फ ये दो, ताकि गला आसानी से गुजर जाए, ठीक है। अब उसमें ये सीढ़ी लेस लगी हुई है शोल्डर से, तकरीबन गले से दो इंच के इधर ये सीढ़ी लेस लगी हुई है, ऊपर से नीचे यहाँ तक दोनों तरफ ये देखें, ऊपर से नीचे तक सीढ़ी लेस लगी हुई है। और ये है हमारा जो ये कट है, ये अलग से बना के ये दोनों तरफ से पट्टी उसको सीढ़ी लेस से उसको ज्वाइन कर दिया। के बीच में से नज़र आता है तो बहुत अच्छी इसकी लुक आती है। ये इसकी इस तरह से आप देखें, ठीक है, ये देखें। और कट्स जो हैं ये बड़े बड़े बनाए हुए हैं। अब इन कट्स पे ये कट बड़े थे चूंकि, तो मैंने इसके ऊपर ये बटन लगवाए हैं गोल्डन। गोल्डन इसलिए लगवाए हैं ताकि ये प्रोमिनेंट हो जाए। वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांच कट हैं और पांच ही उसके ऊपर बटन लगवाए हुए हैं ताकि कट प्रोमिनेंट हो जाए, ठीक है। ये चिकन का सूट है। अब इसके बाद इसके घेरे की बारी आती है। ये घेरे पे देखें, ये इसका पहले ही बॉर्डर बना हुआ था चिकन का, उसके ऊपर मैंने ये लेस लगवाई है। ये देखें गोल्डन वाइट, और ये एक ही लेस है, ये ऐसी ही मिली है। आप कोई भी लेस लगवा लें ज़रा कॉम्बिनेशन के साथ। मैंने इसको थोड़ा सा प्रोमिनेंट करना था और किसी इवेंट पे पहनना था, इसीलिए मैंने इस पर गोल्डन लगवाया। आप कोई और कलर का लगवा सकते हैं ताकि उस पर प्रोमिनेंट हो जाए, लेकिन ये इसके साथ ही बहुत अच्छा लग रहा था। गोल्डन के साथ ये उठ गया जिसे कहते हैं ना, वो इफेक्ट आया है। अब ये गोल्डन लेस और गोल्डन बटन लगवा दिए, ठीक है। ये इतना सा काम था। अब जी स्लीव्स ये देखें ऊपर से नीचे तक एक जैसी हैं और इसके स्लीव्स के एंड पे ये बॉर्डर की थोड़ी सी पट्टी और कट बनाए हैं। ये देखें, ये कट है, फिर ये बॉर्डर है, फिर ये लेस है, और फिर स्लीव्स और ये इस पैच को बॉर्डर के उसको सीढ़ी लेस से ज्वाइन कर दिया। ये इसी तरह दूसरी स्लीव है, ये देखिए, ये बहुत खूबसूरत है, सिंपल ड्रेस है लेकिन बहुत खूबसूरत लगता है। ये बहुत इन है वाइट सूट के साथ जो है आप कलरफुल सा दुपट्टा लें। मेरे बड़ों को पसंद नहीं है कि मैं पहनूं, मेरा बहुत दिल कर रहा था कि मैं वाइट सूट बनवाऊं, तो फिर मैंने ये डिज़ाइनिंग की है। ये कुछ इस तरह से है इसकी फुल लुक। तो अब बारी आती है इसके ट्राउज़र की। सिंपल ट्राउज़र है कैपरी की तरह, नीचे से थोड़ा सा फिटिंग में है। ये देखें, आपने अपने मुताबिक फिटिंग करवानी है उसकी।
कैपरी की तरह ये ट्राउज़र है। ये चिकन का मेरे पास दुपट्टा था, ठीक है, उसको मैंने ये पैच गोल्डन लगवा के इसको जैसे उसको लगवाया इस तरह इसको भी ये मैंने गोल्डन से लगवाया ताकि एक लुक सी निकल आए। इस तरह जी ये बहुत ही खूबसूरत लगता है ये सूट। ये देखिए इसका ट्राउज़र, दुपट्टा और शर्ट जी। तो ये है हमारा ड्रेस नंबर टू। अब मैं आपको इसकी डिटेल्स बता देती हूँ। ये मैसूरी शर्ट है, ठीक है, इसके अंदर गोल्डन सी, अगर आप गौर से देखें तो ये गोल्डन सी लाइंस आ रही हैं, ठीक है। सिंपल इसका गोल गला है। मुझे कट का बहुत शौक हो रहा था, लॉन्ग कट वाला सिलवाना है, तो उसका ये हुआ कि लॉन्ग कट मुझे पसंद नहीं है, वो अच्छा नहीं लगता सेंटर में, तो मैंने ये थोड़ा सा साइड वाला कट ये सिलवाया है, ठीक है। ये देखें साइड पे थोड़ा सा लॉन्ग कट है, साइड पे अगर थोड़ा सा लॉन्ग भी हो तो वो बुरा नहीं लगता जी। तो इसकी डिटेल्स हैं, सिंपल गोल गला है, ठीक है, और इसकी जो साइड है यानी कि शोल्डर से बिल्कुल स्टार्ट होता है, ये मैंने कट लगवाया है, यानी कि ये वाला है वो शर्ट का ही हिस्सा सिंपल, बस इसमें एक कट लगवाया है ताकि एक लुक सी निकल आए, ठीक है। ये सीधा ऊपर से नीचे थ्रू आउट कट है, ये देखें। अब इस कट को प्रोमिनेंट करने के लिए मेरे पास ये बॉर्डर था ब्लैक कलर का, इसके साथ पीस, उस पर मैंने ये बारीक सा बिल्कुल ये पीस लगवाया है, ठीक है। ये भी ऊपर से नीचे तक जाएगा। अब जी इसकी लुक इतनी ख़ास नहीं निकल रही थी, तो फिर मैंने सोचा कि मैं इसको मज़ीद प्रोमिनेंट करूं, तो मैंने उसके ऊपर फिर ये बनाया है। ये मेरे पास ये सिंपल ये जो कट वाली डोरी मिलती है गोल्डन कलर की, ये देखें गौर से, सिंपल जो कट वाली डोरी मिलती है वो लगाई हुई है ऊपर से नीचे तक। इससे वो थोड़ा सा प्रोमिनेंट हो गया और उसकी लुक निकल आई है। ये छोटी सी वेरिएशन है जिससे आपका सूट बहुत अच्छा लगने लग जाता है। और ये देखें ये कट मैंने नीचे खुला रखवाया हुआ है, ओपन है ये, ये बंद नहीं है। इतना ऊंचा कट पसंद करते हैं उतना रखवा लें, ठीक है। और ये नीचे शर्ट का बॉर्डर है, ये तो प्रिंट है इसका जी। और ये गले पे मैंने पिंक बटन लगवाया है क्योंकि इसके अंदर ये पिंक कलर बहुत खूबसूरत लग रहा था, मैंने सोचा किस कलर के बटन लगवाऊं। ये देखें जहाँ तक डोरी है वहाँ तक ये बटन लगे हुए हैं, ठीक है। थोड़ा सा उससे प्रोमिनेंट हो जाएगा, ये गला बिल्कुल खाली खाली नहीं लगेगा फिर ये इतनी सी जो जगह है जी। तो ये देखें स्लीव्स का ये डिज़ाइन है, ऊपर से नीचे तक खुली हैं, ठीक है, तंग नहीं है, फिटिंग में नहीं आ रही। और बीच में एंड पे आके एक ट्विस्ट दिया हुआ है। पहले तो ये बॉर्डर लगाया हुआ है सिंपल, इसका बॉर्डर अवेलेबल था, बीच में थोड़ा सा ऊपर करके ये कट में ये मैंने, ये भी मेरे पास पीस था शर्ट के साथ ही वो लगवाया है, ये देखें डिफरेंट सा, इस पर चुनट डलवा के ऊपर ये लगवाया और प्रोमिनेंट करने के लिए फिर वही डोरी लगाई है जी। तो इसी तरह है इसकी दूसरी बाजू, ये देखें, और ये है इसकी फ्रंट लुक।
छोटी छोटी वेरिएशन होती है जिससे आपका ड्रेस बहुत खूबसूरत लगने लग जाता है। बैक साइड पे सिंपल गला है गोल और पीछे मैंने ये प्लीट्स डलवाए हैं थोड़े से फिटिंग के लिए, ताकि नीचे से मैंने खुला रखवाया है, वो कट है ताकि बुरा ना लगे, और ऊपर मैंने फिर प्लीट्स डलवा लिए क्योंकि मेरी कमर से खुला हो रहा था ये। ये है इसकी बैक साइड जी। तो ये है इसका ट्राउज़र, सिंपल ऊपर से नीचे तक जितना आपको चाहिए ट्राउज़र है, और नीचे ये इस तरह अम्ब्रेला कटिंग में ये लगवा दी है फ्रिल सी। अम्ब्रेला कटिंग में ही इसकी लुक निकलेगी ताकि ओवरऑल जो है ये आपका फ्लेयर आ जाए, चुनट आ जाए इसके अंदर जी। तो ये है इसका ट्राउज़र, ये है इसका दुपट्टा, ये लाइनिंग वाला ही दुपट्टा है। ये देखिए इसमें गोल्डन लाइनिंग है, ये इसके साथ बहुत खूबसूरत लगता है और सिंपल सी पीको की हुई है, बेबी पीको, बेबी पीको से एक फिनिशिंग सी आ जाती है। ये देखें, तो ये है फुल सूट जी। तो एक ड्रेस ये है। अब मैं इसको आपकी डिटेल बताती हूँ। ये मेरे पास इसकी लेस उन्होंने साथ एसेसरीज में दी हुई थी। अब मैं सोच रही थी कहाँ लगवाऊँ क्योंकि पोस्टर वाली इतनी कोई ख़ास नहीं लग रही थी, तो फिर मुझे ये आइडिया आया कि मैं इसको बैन बनवाती हूँ इसका और वो लगवाती हूँ। ये देखें, ये मैंने ये बैन वाला गला है आगे से पीछे तक और ये नीचे तक यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। ये देखें, मैं फुल करके आपको दिखाती हूँ। ये इधर से गोल आ रहा है और फिर आगे से पीछे आते हुए ये इस तरह ख़त्म हो जाता है यहाँ पे। ये अलग से पीस बना के लगाया हुआ है, ठीक है। और उसके ऊपर फिर ये जो मेरे पास ये लेस थी इसके साथ आप कोई भी लेस लगवा लें, कोई मैच करके शटल की लेस लगवा लें, वो भी अच्छी लगेगी किसी सूट के साथ जी। इस तरह है और सिंपल इसका ये बाकी सिंपल है, इसका घेरा है, ये एम्ब्रॉयडरी इसके ऊपर ऑलरेडी हुई थी। और ये इसकी स्लीव्स हैं, ये देखें स्लीव सिंपल हैं, आगे ये इसका छोटा सा बॉर्डर है, ऊपर से खुली और नीचे से थोड़ी तंग, लेकिन ज़्यादा फिटिंग में नहीं है, ठीक है। तो ये इसकी है फ्रंट साइड, सिंपल, कोई ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं है, प्रिंट है और अच्छा लगता है ये। आप अगर ये नीचे आपकी ये देखें, ये अगर आपकी ये लेस नहीं है तो आप कोई चौड़ी सी लेस लगवा लें, ठीक है। ये मेरी तो इसके साथ ही थी, आप कोई चौड़ी लेस लगवा लें, उससे भी बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा। आजकल तो वो स्क्रॉल वाले मशीन से लगा देते हैं पैच वगैरह, तो आप वो भी लगवा सकते हैं। उससे फिर ये ऐसे ही लगता है कि जैसे ये रेडीमेड लगी हुई है बीच में वो पैच। मैं इसको बैक साइड आपकी दिखा देती हूँ।
ये देखें, ये आगे से पीछे की तरफ जो है ये पैन है, ठीक है। और ये सिंपल इसकी बैक साइड है और नीचे मैंने इसका बॉर्डर लगवा दिया है। तो जी बाजू भी आगे पीछे से सेम है। अब मैं आपको इसका ट्राउज़र दिखा देती हूँ। ये इसका ट्राउज़र है, ये ट्राउज़र बेल बॉटम है। आजकल क्यूलॉट और बेल बॉटम चले हुए हैं। थोड़ी ये नॉर्मल लेंथ की शर्ट है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग नहीं है, इसीलिए फिर इसके साथ मैंने खुला ट्राउज़र सिलवाया है। ये देखें, ये बेल बॉटम है, इसकी ये शेप आ रही है, ठीक है। और ये जो बेल बॉटम है ये मैंने लंबी नहीं रखी हुई, सिर्फ मेरी एंकल तक आती है ताकि वो नीचे ज़मीन पे ना लगे। और ये बहुत अच्छा लगता है मुझे ये कि ये ज़्यादा लंबी नहीं है, ठीक है। ये मैंने इंटेंशनली थोड़ी सी एक दो इंच छोटी रखवाई है जी। तो ये है इसका ट्राउज़र का दुपट्टा कुछ यूँ है, सिंपल ये सिल्क का दुपट्टा है, इसको मैंने बस पिको करवाई है और कुछ नहीं करवाया, ठीक है। सिल्क के दुपट्टे की मैं आपको एक टिप दे दूं कि अगर सिल्क का दुपट्टा हो तो उसको कोई लेस वगैरह या कुछ इस तरह लगवा लें ताकि वो गिरे ना। इस सूट का मैंने सिल्क का दुपट्टा लिया, इसके बाद मैंने कोई ऐसा सूट नहीं ख़रीदा जिसका सिल्क का दुपट्टा हो। अगर आप संभाल सकते हैं तो वेल एंड गुड, लेकिन मैंने इसके बाद नहीं ख़रीदा। तो जी ये है इसका दुपट्टा और ट्राउज़र जी। तो ये थे हमारे आज के ड्रेस डिज़ाइन। उम्मीद है कि आपको पसंद आए होंगे। मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। दुआओं में याद रखिएगा। शुक्रिया।